इननने देखो जिकन बनाना भी श्टार्ट कर दिया है वैसे अन्डू ने न पहली भी chikkanda बना था उस दिन काफी टेस्टी बना रहा है था यही मेरे बाल काड़ता है जो कि जो कि काफी अच्छी गाटिक करता है और किया नाम रहा है था तो मंदिर हमारा रात को कुछ ऐसा लगता है कुछ ताइम पहले जो यह लड़ियां थी ना यह पूरी उपर से लग रखी थी और मैं पहले बताया था कि अन्यों भी चाचा की हेल्प करता है बट अब यह हेल्प यह निकरत वाई यह फटावड कर हां चिकन मनाया वाइस ने तो टेस्ट करते हैं तो है गाइस गुट बॉर्निंग वेलकम है आप सब लोगों का देभूमियुत्रखन के टीरी के खूब सुरत गाहों चागाहों से और मेरे यूटूब चैनल लवी राना ब्लॉग में तो सुबह के लगबग आठ से उपर हो चुका है टाइम और ठंड होने की वाजए से आज मेरी नींद लेट में खुली अगया अगया बागी जैसी सुबह उठके बहार आया ना तो उस टाइम देखा कि आस्मान खुलने लग यह बागी इस टाइम देखवाई हल्की हल्की बूंदवांदी दुबार से स्टार्ट हो चुकी है और लगाता तीन दिन की बारिश के बाद दूर से गदेरों के पानी की आवाज सुनाई दे रही है बागी मैंने बताया था कि एक बार जैसी मौसम उजाला देता है ना तो उस सल कके बाइब एक परवथ साब डिखाये दे रहे है और पीडी परवथ बिस आप दिकाये रहे है वाज मम्मी भी भार से में चली जाती है वही गास लेने और आज कल मम्मी को ना बिंकर वाइल टैंसन हो रगी थी वही लगतार बारिश हो रही थी और बारिश वाले मौसम में तब से ज्यादा दिकत मात्र शक्ति को उतिया वही जो गास लेने दूर दूर जाते हैं बाकी ब्रेकफास्ट में मम्मी बूनदा बांदी जो हो रही थी ना वो भी रुग गी है और मेरे दाधी भी आगे वही उपर और दाधी वही टेंसन होगी कि लव आज लेट में जा रहे है और दाधी सुरकंड़ की चड़ाई चड़ने लग गी है अग मेरे को बोड़ी मेरे को ले जावाला अपने आथ बागे आदे रस्त चले गया था और ध्यान आई कि बाई की चाब भी नहीं ले गया और पहल तो ममी ने ये रेन कोड दिया मेरे को ये वी छोड़ दिया तो मैंने ममी बोल रही कि इनको भी लेके जा मौसम को कोई भरोसन या चाम को बारिश ना लगे इसलिए इनको भी ले जिसके वज़े से काफी लेट होगी है और भार ना पूरा अनेरा पढ़िया तो इतने चूटे होगे जिनकी साड़े च्छे वजे या बंदेरा पढ़ने लगगी है अमने सोचे कि आपिस से जल्दी निकलने के बाद फटावर से बाल कटवा देंगे और टाइम से घर तो इसके पास कस्टमर बैठे थे बाई तो यही मेरे बाल काटता है जो कि कापी अच्छी कटिंग करता है ऐसी कटिंगी है इसने मेरी तो थेंक यू आपका और यह भी हमारे गाउं का है और हमारे साथ यह आप जाएगा बागी भार्दी को पूरा अन्नु मेरा वेट कर र तो फिर मेर को ना दिकत सी लगती है नीचे मार्केट जाने में सैटर्टे की दिन ना मस्सी नींद पूरी गड़ता हूं और आप देखते हूंगी कि संडे का मैं बहुत लेट में उड़ता हूं और ब्लॉग भी मेरा लेट में अपलोड होता है बागी मैं बताया था कि दि अन्नु को कॉल करती है विगाए्म ममी को पता होता है कि लभी बाएक चलाता यह बोलके ममी ने घर मगरम चाई भी बना दिया और ब्रून ने देखा कि घर में चीक नारक है और ब्रून यहां से भारी में जा रहा भाई अब बागी एपटावर से चाई पीता हूं और उसक कि असराल से दीदी ने दिये थे वाई जिनको गहर आचाओं बोलते हैं तो जैसे ही भूम ने रोड तक आया तब तक मिर को आसे मिल गया था वाई और जिस टाइम में ड्यूटे से घर पोचना तो उस टाइम कुल्दी भाई भी रोड में था और मैंने उसको बोला था कि यही अन्नु भी आज हमारे हारा है तो अन्नु जो आएगा वो यहीं पर आएगा तो मन्दिर हमारा रात को कुछ ऐसा लगता है कुछ टाइम पहले जो यह लड़िया थी ना यह पूरी उपर से लग रही थी बट आज गल ना लगातार बारिश वी और साथ में हवाई चली जिस अन्नु भी चाचा और पुलदी भाई घूम के भी आ चुके यहां पर और पड़सों ने बताये था कि चाचा की बेटी का नाम करना रहा था और नाम पूछना भूल गया था वाई कि नाम क्या रखा और चाचा कुछ बता रहे थी क्या रहा है विडतिका हाँ इसको याद ह चाचा को अपनी बेटी का नाम ही आदनी है और चाचा देखा और अन्नु के पाप मैंने पड़सों ब्लॉग में बताए थे हां घर जाने के तारे हो रहे हो रहे चाचा भी काफी स्ट्रगल करते है और मैंन पहले बताया था कि अन्नु भी चाचा की हेल्प करता है बद अब निकड़ता बल अब दिन छोटे हो गए ना तो इसकी वाज़े से हम लेट में गहर पहुंच से हैं लेट में जल्दी पहुंच जाते हैं बड़ अन्रेर जल्दी पढ़ जाता है और चाचा को काफी टेंसन होती है चाचा भी फोन पर फोन करते हैं और साथ में मम्मी भी हैं आज मम्मी ने पiferह विए पี้ कॉल की और जब अन्रों ने दोने कॉल यह थाई तब कि तीसी जड़ और ईसने जब तक हम घर में पहुंचgeneration तब तक अचए धार ग करते हैं बाकि ब्रोल किlor मारा है और अन्रों हमारे लग बैंसितकार बागी जब तक हम घर में पहुंचे तब तक मम्मी ने ना चांवाल भी बना दिया और मम्मी हमारा वेट कर रही थी कि जब अन्नु बोलके उसके बाद अन्नु चिकन बनाएगा मैंने बताया था कि अन्नु पहले होटल में जॉब करता था जिसकी वज़े से कापी टेस्टी बनाता है भाई बागी अब पर्षों से स्राद स्टार्ट और मम्मी वैसे बोली रही थी कि आज चिकन लेके आना और फिर अन्नु का प्लैन भी बना कि आज मैं तुमारे आँ जाओंगा तो मैंन का अच्छम होगा है फिर दो तिन बाद चिकन खाना बंद हो जाएगा हमार बागी मैं बताया था कि मम्मी आज घर के जो चावल होते है वो बनारी है जो कि दीदी के सस्राल से दीदी की सासों ने देते वाई और उसकी ना मस्त खुझबारी है भाई हम कीचन में आया और पिछ पिछ आगया इसने आज चिकन के खुझबारी निग भाई यहां से रहे हम भाई हम रहे हम तो मैंन का वही आज तू बना रहा जैसे मर्जी बना वाई अनम्मी देख को भाई थैली से ना सब्सक्राइब रहे है और अज टेस्ट करते हैं एक और नू कैसे चिकन बनाता है बाकी सबसे पाले आणू ने ने भी त्याहस को मिक्स कर के अभी ऐइन्त अंन्ह अंदर चिकन बाना रहा है ऑर इसको नांगी थोड़ी कमी है क्योंकि ब्रोनोको ना हम उश टाइम लेकर गे दे जब रूनो काफ़ी छोटा था यागना था वाई चार दिन गा था और यह आया था यह मारे गर पता नहीं कहाँ से आ गया था वैए और दीदी को दया आई थी उसके बाद दीदी ने उसको खान दिया था और तब से हमारे यहां रहता है इसको अक्कल थोड़ी कम है बट बहुत तेज यह घर में कोई भी आता है ना तो सबसे पहले यही भूंगता है तो अन्नु ने चिकन बनाया और अन्नु भार में चले गया था वाई चिकन पकाने के लिए रखा और खुद भार में बैठ गया प्लेट ओल्टी रक दिया तो अन्नु ने तो चिकन पकाने के लिए बागिए अब यहां आया और इसने देखा कि यहां डम्बल रखा दिया है तो दम्बल जो फूराइंए रौड पर नहीं बाताया है और लोग ना जल्दी खाना बना बनाके शो जाते और इस टाइम इधर साइड पूरा सुन्सान लग रहे हैं सब ने लाइट बंद कर दिये और यह यहां पर अंदेरे में लग रहा है वही रॉड से वेट निकालने पर मैंने बताया था कि यह अन्यों ने जो डंबल मंगाये थे ना उसके साथ रॉड नहीं मिली थी और मेरे को रॉड मिली थी तो रॉड जो है वो यह है और डंबल के साथ ना यह छोटी सी जो रॉड मिली थी ना यह अन्यों के पास है बट मैंने ना इनको फिक्स कर दिया था वही इसके साथ तो मैं इसी को पूरा उठाता था बट अन्यों ने बोला कि इनको अलग-अलग करने उसके वरक आउट करते हैं और अन्यों को एक मैने हो चुके हैं वरक आउट करते करते हिसकी वजए से इसको ना बहुत सारी एक्सराइज पता है तो मैं तो सिंपली करता था और इतनी exercise बता है तो काफी अच्छा लगा अन्नु से सीख के बागी अब एक बार शुरू कर लिये तो अब हार नहीं माननी है और regular ऐसी करने तो सही होगा कि आज अन्नु हमारे हां आया और इतनी सारी exercise मेरे को सीखने को मिली बागी अन्नु तो कि इतनी exercise करी रहा है ना उतनी कम लग रही है वहाई इसको तो यह बार बार करते जा रहा है और सबस्ट कर लिया है तो हार नहीं मानें और एक दिन अपनी बोड़ी सेफ में लेका ही तो बोलते है ना कि मेनाद करने वाहं कि कभी हार नहीं होती तो वही कर रहे है वही और अन्नु तो क्या ही बोले वही अब यह डंबल छोड़ने का नाम नहीं ले रहे है वही तो चट के ऊपर वर्काउट करने में काफी मज़ा आ रहे है विगोज चारों तरफ न काफी सुन्दर दिखाए दे रहे है वही और एक सुकून सा मिल रहे है दीखाए झा काफी पडियाक के बाद और म्मी की चिलाने के बाद अब हम खाना छ आज चुकिया और अन्नो सब से पहले बैठ लेट किया तो आज इतनी एक्सराइज कर दी कि मेरी आ पूरी बौरी प्यारी पेवाइण कर रहे है बागी बागी ममी बताएगी कि अन्नो ने क टेस्ट कर लिया कि चिकण कैसे बन रंढ एक बागी एब मैं अस एकए आप घर मनातो ह। म्या सब्सक्राइब कर दो सिंटू तो उस से अब आप अन्न एन्न ग्रेवी अची हो रहे बाए लिटरली जो ग्रेव इसने बनाई ना बहुत अच्छी हो रही है बागी पटावट से खाते हैं और उसके बाद आज है सेटर्डे और मैंने लाई भी चलना है बाई इस तरगांगे बागी चीकन तो टेस्टी हो ही रहा है और मैंने बताया था कि जो ममी ने चामल बना रखे पूरे कपड़े ऐसी पहले ने के बाद मैंने और इस ब्लाग को यहीं पर एंड करते हैं तो जिसने अभी तक मेरा यूटुब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह यूटूब चैनल सबस्क्राइब कर लें और जन्होंने कर रहा है वो एजी सपोर्ट बनाई रखें मिलते हैं कल के नेक्स ब्लॉग में तब तक के लिए जय देब भूमे उत्राकंद